आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Everyone question है which cells provide nutrition to the developing sperms in the seminiferous tubules? ठीक है, यानी seminiferous tubules में डेवलपिंग स्पर्म्स को न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड करता है? ठीक है, बात किसकी हो रही है यहाँ पे? seminiferous tubules. किसकी? seminiferous tubules. ठीक है, अब अगर हम इसमें फर्दर देखें तो प्रेजेंट किसमें होंगे? मेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। ठीक है, वहां पे क्या होता है, बेसिकली कुछ सेल्स रहती है, वो क्या रहती है, स्कैटर्ड वे में रहती है, यानी क्या रहती है, बिखरी हुई रहेगी, स्कैटर्ड रहेगी seminiferous tubules में। और उन्हीं सेल्स को हम क्या बोलते हैं, उन्हीं को हम बोलेंगे सर्टोली सेल्स। क्या बोलेंगे? That is Sertoli cells. ठीक है, अब ये जो सर्टोली सेल्स है बेसिकली इनका काम क्या होता है, यानी फंक्शन क्या होता है, इनका फंक्शन देखें तो इनका मेन फंक्शन होता है दैट इज प्रोवाइडिंग सपोर्ट। क्या करेगी? सपोर्ट प्रोवाइड करेगी और क्या करेगी? नरिश करेगी। क्या करेगी? नरिश करेगी। और ये दोनों नरिश कर किसको रही है, बेसिकली ये दोनों फंक्शन किसके लिए हो रहे हैं, ताकि जो इमेच्योर स्पर्म है, क्या है, जो इमेच्योर स्पर्म है उन्हें क्या मिले, नरिशमेंट मिले। क्या मिले? बेसिकली नरिशमेंट मिले या तो न्यूट्रिशन मिले। ठीक है, यानी यहाँ पे कौन सी सेल्स रिस्पॉन्सिबल है, दैट इज सर्टोली सेल्स। ठीक है, अगर हम देखें किसके बारे में, स्पर्म्स के बारे में, तो जो स्पर्म्स हैं उनका जो प्रोडक्शन है, क्या है, जो प्रोडक्शन है वो कहाँ पे होता है, वो हो रहा है टेस्टीज में। कहाँ पे हो रहा है? टेस्टीज में। ठीक है, लेकिन अगर हम फर्दर देखें तो जो ये स्पर्म्स हैं, क्या है, जो स्पर्म्स होते हैं बेसिकली उनका जो मैचुरेशन होता है, यानी वो मैच्योर कहाँ पे होते हैं, मैच्योर होते हैं वो एपिडाइडिमिस में। कहाँ पे होते हैं? एपिडाइडिमिस में। ठीक है, यानी बेसिकली उनको डेवलपमेंट के लिए जो नरिशमेंट चाहिए था वो कहाँ से मिलता है, सर्टोली सेल्स से मिलता है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।